दूसरी तिमाही में GDP के बढ़ने के बावजूद शेयर बाजार ने नकरात्मक रुख दिखाया है। उमीद की जा रही थी कि बढ़ी हुई GDP का सकारात्मक असर शेयर बाजार में पढ़ेगा। शुक्रवार को जब बाजार खुला तो थोड़ा असर देखा भी गया, सेंसेक्स करीब 200 पॉइंट्स उपर खुला, बगर ये बढ़त ज्यादा देर तक बरकरार नहीं रह सकी। और बाजार गिरने लगा, बंध होते होते सेंसेक्स 316 पॉइंट्स नीचे गिरा और निफ्टी 104 पॉइंट्स लोड़क गया। GDP के बढ़ने के बावजूद बाजार का नीचे गिरना बाजार में अर्थवेवस्था पर बने भरोसे पर सवाल खड़े करता है।